कि अज़ो एब्रीवन वेल्कम टू दा अनेकेडमी स्वागत है दोस्तों आप सभी का अनेकेडमी उजी सी नेट में सबसे पहले तो आप सभी को गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग एब्रीवन और आज का जो हमारा टूपिक होने वाला है वो है आपका एंसेंट यूनिवर्सिटी है जिसको हम डिसकस करेंगे एक आपका नालंदा है और तकसिला है यह च्यार यूनिवर्सिटी सें जिसको हम डिसकस करेंगे और इस से रिलेटेड आपके कुछ MCQ सें जिनको भी हम सोल करेंगे जिससे कि आपका complete concept है वो in a single class आपका cover हो सके वलबी, विक्रमसिला, नालंदा और तकसिला यह च्यार यूनिवर्सिटी सें जिनको हम डिसकस आज करने वाले है चलो जी तो सुरू करते हैं सेशन को एंड यह हमारा सेशन नंबर 6 है जो हमने प्राचीन भारत में सिक्षा का परीचे जो start किया है जो first topic आपका चल रहा है उसका session नंबर 6 है जिसको अभी हम cover up करेंगे चलिए तो सुरू करते हैं and सबसे पहले तो यह मेरा एक brief introduction है profile का link आपको दिया होगा description में जहां से जाके आप मुझे follow कर सकते हैं अभी people development environment का आपक basis भी हो रही है इन classes पर रहुंदा regular basis अटेंग कीजिए उसके अलावा आइकोनिक या प्लस सब्सक्रिप्शन जो भी आप लेना चाहें उसको जोइन कर लीजी यह आपके आइकोनिक के प्लान है यह आपके प्लस के रफिट कोड शीवटें लगाना है और जैसे आप मेरा होगा क्योंकि personal code, study planner, study booster session, personal doubt solving session, interview preparation यह सब आपको बिलता है आइकोनिक यह आपका schedule रहता है तो आप इसको follow करो उंदर regular basis, paper 1 की special class होती है वो 4 बज़े होती है शाम को उसको भी follow करो, code आपको लगाना है शीव 10 और जैसे आप code लगाएंगे तो आपको instant discount यहां से मिल स्टाइट करते हैं तो यह हमारी कुछ famous universities है जिनको हमें cover करना है exams के लिए एंड तकसिला, नालन्ना, विक्रमसिला, एंवललभी यह 4 university है जिनको अभी हम discuss करेंगे और इन से related जो भी आपके practice question है जो भी आपके practice MCQs है उनको भी हम discuss करने वाले हैं तो चलो, start करें ना, सबसे पहला जो university है जिसको हम अभी discuss करेंगे वो है आपका तकसिला इनुवर्षिटी और ये भारत का ही नहीं, पूरे विश्व का प्राचिंतम विश्व विदाला है जो माना जाते है one of the oldest university of the world जो की present time में भारत में नहीं है वर्तमान समय की हम बात करें तो पाकिस्तान में अवस्तित हैं लेकिन पहले जब भारत डिवाइड नहीं हुआता है तब यह हमारे भारत का ही इस्सा तो अब जब तकसिला इनुवर्षिटी की हम बात करते हैं कैसे तो तकसिला इनुवर्षिडी आपका जो कौ já बुद्धियस्व एं फिद्धूईजप दोनों का एक पर्मुक सेंटर रहा है ठीकष़ ने फिफन संचूरी तक यह ये यूदोषिटी है ये चलता रहा और 5th century में या 4th century में हम देखते हैं कि खून आकर्मन होता है भारत के विदेशी आकर्मन होने के कारण इसका पतन है वो सुरू होता है फिर भी ये 5th century तक ये university है ये अवस्तित रहता है अब हम इसकी location की जब बात करते हैं तो location की बात करें तो ये पाकिस्तान के रावल पिल्डी डिस्टिक में ये बिसिकली अवस्तित है उसके अलावा अगर हम अपने रामाइण वगेरा तो समने देखी होगी most of the people ने या जानते रामाइण में वाल्बी की जो रामाइण है उसके अनुसार जो राजा भरत है राजा भरत के पूत्र हुए है तक्ष राजा भरत के पूत्र है तक्ष तक्ष के द्वारा तक्सिला है उसका फॉंडिशन किया गया था तक्सिला जो नगर है उसकी जो स्तापना है वो राजा तक्ष के द्वारा जो कि राजा भरत के पुत्र थे उनके द्वारा इस तक्स की स्तापना किये गई है जो तक्सिला है उसकी स्तापना किये गई है तक्सिला जो University है यह UNESCO है उसकी World Heritage Site भी है आपका त्योंकि 1980 में इसको UNESCO की World Heritage Site का दर्जा है वो मिलता है यह भी काफी important fact है यह already आपका exam में पूछा गया है कि जो तकसिला university है उसको UNESCO की World Heritage Site का डर्ज़ा कम मिला तो यह हमें पता होना चाहिए इसको World Heritage Site का दो जर्ज़ा है वो आपको 1980 में है वो मिलता है तो इसको याद रखेगा सब लोग उसके बाद में location हमने देख ली है और जैसा कि मैंने बताएं कि यह जो university है यह भारत के नहीं पुरे विश्वा की one of the oldest university है जो मानी जाती है अब यहाँ पे जो यह university है यहाँ पे total 68 subject की पढ़ाई होती थी जैसे अर्च सास्तर में पढ़ाया जाता था आईरवेद की पढ़ाई होती थी military size की पढ़ाई होती थी लेकिन यह famous किसके लिए है medicine के लिए है देखो यह question पूछा गया है famous किसके लिए है medicine के लिए medicine के लिए famous university आपकर रहे है इसके अलाव वो सारे जो scholar है वो यहाँ से पास आउट हुए है जिसमें से कुछ परमुक आपको मैं बता देता हूँ जैसे की scholar कौन कौन से है यह आपको बता होना चाहिए scholar की जब हम बात करते हैं scholar में देखो एक तो आपके है चानक क्या जिसको हम कोटिले के नाम से भी जानते हैं जिन्होंने अर्ज सास्तर की रचना की है एक आपके चरक जिन्होंने चरक सम्हीता की रचना की है एक आपके पानी जिन्होंने अस्ट धाई की रचना की है और यह कोशन आपका 2020 का कोशन है तो यह कुछ famous scholar रहे हैं एक विश्णु शर्मा भी एक famous scholar रहे हैं जो यहां से पास रूट है विश्णु शर्मा जेरोंने पंचे तंतर की रचना की है एक आपके गाईस चंद्रगुप्ट मोरिया का नाम आपने सुना चंद्रगुप्ट मोरिया जो की मोरिया वन्स के संस्तापत है चंद्रगुप्ट मोरिया एक सीरियल भी आया करता था अगर आपने देखा हो तो यह कुछ famous scholar है कुछ student है जो की तक्सिकला में पढ़े वह या तक्सिला में नोंने काम किया है तो याद रखना अर्शास्त्र है कोटिल ले या चानेकेक के द्वारा लिखा गया है जो यही से हैं आपके महर सी चरक हैं आपके जिन्होंने चरक संभीता की रचना की है वो भी यही से है पाने नी जो एक famous grammarian हुए है अस्टे धाई की रचना की है वो भी यही से बिलों कर विश्णु शर्मा है जिन्होंने पंच चंतर की रचना कि जो कि कहानिया है आपकी कल हमने बात भी किया थे कोशन भी है पंच चंतर की कहानिया विश्णु शाथा तो इसको याग रखें नौ अब देखो जैसा कि हमने बात किया इसे आप समने पढ़ा होगा कि नालंदा को ब वो आकरान ता थे उन्ने टैस्टनेस किया ऐसे ही जो तक्सिलाु उनिवर्सिटी ओप उसको जो हूण एक ट्राइब होती थी, यह बहुते दुस्ट लोग होते थे, इन्होंने आके हमारा जो तकसिला है उसको तैसनेस किया, तो वही से आपका जो तकसिला है, वो बिग्रेड होना है, स्टाट हो जाता है, तो हूण आये थे बिसिकली चाइना से, जिनको अच्छा नहीं लगा, जिनको थोड़ी सी जलन होती थी भारत से, आज भी होती है वो सारे कंट्रेज को, उन्होंने इस उन्वरसिटी को तैसनेसी, ठीक है, तो यह है आपकी तकसिला उन्वरसिटी, most of the question आपके यहीं आते हैं, अगर आपको इतना केलियर है, तो सारी चीज केलियर ह ठीक है, अब मैं फटा-फट से आपको चीजे बता देता हूं कि आपको याद क्या रखना है, देखो, location याद रखनी है, कौन से धरम से related पढ़ाई होती थी यह याद रखनी है, जुनेस्को की heritage site का मिली, 2020 का question है, 1980 में मिली, ठीक है, उसके बाद में कौन-कौन से subjects पढ़ा आई जाते थे, famous किसके लिए है, medicine के लिए है, उसके अलावा कौन-कौन से scholar है, जो यहां से पढ़े हुए है, यह सारी चीज़ आपको पता हो, एक आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे स्तूप था जिसको हम बोलते है, धरम राजी का स्तूप, तो कि कहां पे है, तकसिला में, धरम राजी का जो स्तूप है, वो कहां पे, तकसिला में, यह चीज़ में आपको याद रहे है, मुश्रुप दा कोशन आपके यहीं से निकल जाएंगे, तो यह है आपका तकसिला उनिवर्सिटी, दूसरे नमबर का उनिवर्सिटी है हमारा नालंदा उनिवर्सिटी, नालंदा उनिवर्सिटी हमारा से निवर्सिटी, अब नालंदा उनिवर्सिटी की जब हम बात करते हैं, तो यह वन ओप दा ओल्डेस रेजिडेंशियल उनिवर्सिटी, यह आपको पता हूँ, ठीक है, वन ओफ दा ओल्डेस्ट, रेजिडेंशिल उनिवर्सिटी उफ द पूरे वर्ड का सबसे पूराना आवास ये विश्वे विद्याले है जो आपका है नालंद ये याद रखेगा नालंदा है वो वुक्त और आपके जो पाल बंस है पाल डैनेस्टी डोनों के टाइम पे फला खुलाई है इसकी जो स्तापना है वो किसके द्वारा की गई वो कुमार गुप्त प्रतम है जो कि गुप्त वंस के सासक है जिनके द्वारा इसकी स्तापना की गई इसके द्वारा की गई गुप्त वंस के सासक थे कुमार गुप्त प्थम ये द्वारा स्तापना है वो इसकी की गई थी ऐसा बताए जाता है कि ये बुद्धिस्ट यानि बोद्धरम का में सेंटर रहा है क्योंकि यहां पर तेरा मोनेस्ट्री सें जो आपको मिली है ये चीज़ भी आपको याद रखनी है इसके अलावा ऐसा बताया जाता है कि सेंट सेंचूरी के दोरा लगबक दस हजार स्टूडेंट और दो हजार टीचर्स यहां पर रहा करते थे और वो सारे स्टूरियन है वो सारे स्कोलर है जिन्हों ने यह बता है कि यहां पर चाइना पिबद कोरिया पर्सिया मंगोलिया इन सब से स्टूडेंट यहां पर आके रहा करते थे नहीं सकते उसके बाद में यहां पर एक चाइनीज स्कोलर आये थे हीन सांग जो कि सेवन सेंचूरी में यहां पर विजिट किया गया था यह कोश्यन ओलड़ी आपका पूछा जा चुका है पुछा गयता कि हैज स्टूरी में यह बताए कि यहां पर एडमिशन लेना है तो भोट मुश्किल होती है और उसने यह बताये कि यहां पर जो टेस्ट होता है आपका अंटरैंस टेस्ट इस्ट उसमें तो इसको भी आपको याद रख लेना है उल्ली ट्वंटी परसेंट है जिनका एडमिशन है वो यहाँ पर होता है उसके अलावा कि एक यहाँ पर बहुत फेमस लाइबरेरी है धरमगंच और इस धरमगंच के तीन पाट है तीन ऐसे कुछ आपके क्या है धरमगंच के पाट है बस आपको धरमगंच याद रखना है कि धरमगंच यहाँ पर एक लाइबरेरी हुआ करते थी बहुत ही फेमस लाइबरेरी है जहां पर बुद्धिस्ट और वैदिक नोलेज है उससे रिलेटेट जो आपके मैटर है वो आ उनिवर्सिटी है इसका जो पतन है वो बक्तियार खिलजी नाम का एक तुर्किस इंवेडर होता है जिनों ने बारवी सताबदे में इस उनिवर्सिटी का क्या किया था इसको खतम कर दिया था बैसिक है यह आपको याद रख लेना है यह कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स ह जो आपको नालंदा युनिवर्सिटी के बारे में याद रखने है यहां से मस्ट अफ दा कोशन आपके निकल जाएंगी चीक है अब देखें यह जो नालंदा युनिवर्सिटी है यह बुद्धिस इंटर रहा है यह चीज आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं कि ब यह चीज आपको याद रखें नव दा नेक्स्ट नेक्स्ट युनिवसिटी है तीसरे नमबर की वो है आपकी वलाबी उनिवसिटी कहांपे है आपका गुज्रात में यह चीज आपको भी याद रखना है गुजरात में है आपका वल्लबी उनिवर्शिटी यह जो वल्लबी उनिवर्शिटी है यह बेसिकली मैत्र का जो किंग है स्तापना किसके द्वारा कियी थी मैत्र का किंग मैत्र का राजा है भटारक भटारक के द्वारा इसकी स्तापना की गई थी यह चीज आपको याद रखना है इसके अलावा गईस जैसे नालंदा में है इंसांग गया था ठीक उसी तरह से यहाँ पे इत्सिंग एंड है इंसांग दोनों के दोनों इस युनिवर्सिटी में विजिट किया था है है इसके अलावा यह जो यूवर्सिटी है यह आपका किसके लिए फेमस है अटसास्तर के लिए भी फेमस है नितिसास्तर के लिए प्रफिशन के लिए आपका यह याद रखना है इसको भी आपको याद रखना है कि फार्मडेशन किस ने किया है मैत्र का सास्तर के भाट्टा रख जिनके द्वारा यह फार्मड किया गया है और यह गुजरात में अवस्तित है आपका वल्लभी में दूसरी चीज यह जो यूनिवर्सिटी यहाँ पें सबजेक्ट कौन-कौन से पढ़ाये जाते थे तो यह सारे के सारे सबजेक्ट है जो यहाँ पें पढ़ाये जाते थे यह चीज आपको याद रखें इसके अलावा जो ये इनिवर्सिटी थी इसकी एक विश्यस्ता और थी कि जो भी इस उनिवर्सिटी से पढ़ता था वल्ले भी उनिवर्सिटी से जो भी स्टुडेंट पढ़ता था उसको हाई पोस्ट ओफर की जाती थी क्योंकि यहां की quality of education यह काफी अच्छी थी जो भी स्टूडेंट यहां से पढ़ता था जो भी यहां के स्टूडेंट होता था उसको बहुत अच्छी नोकरी मिलती थी ग्रेजवेट्स ओफ दिस उनिवर्सिटी वर जनरी ओफ़र्ड वैरी हाई पूस्ट है क्योंकि हांकि क्वालिटी ओफ एजुकिशन है यह खाफी व यूनिवर्सिटी थी है कि यहां पर सारे सब्जेट्स की सारे धर्मों की पढ़ाई यहां पर करवाई जाती थी वल्लड में जा यादध ल embroidery है न है उसके बाद में अपका नेक्सर चैन विक्रम सिल सी organisations पूर्थ नमबर का university है लिक्रम सीब्सक्रा ले लिएमगर सिटी यहां से बहुत सारे कोश्षंस और जो क्रीवेस से यह में आपके आप देखो दूर्सेटी के बारे में पढ़ते हैं कि विक्रम सिला精 जो इनवर्सेटी है इसकी जो स्तापना है इसकी जो इस्तापना है वह धर्म पाल के द्वारा की गही थे पाल वंस के सासक्ते धरम पाल जिनके द्वारा आठवी सताबली में गंदगा नदी के टटपद इसको स्तापित किया गया था अब यही कोर्शन आपका 2020 में पुछा गया था कि विख्रम शिला यूण सेटी है कौन सी नदी के किनारे में पसीवी है तो विक्रम सिला एक बिक्रम सिला कुछ ना कुछ तो चलता होगा है आपके है ना मतलब इस खंडर टाइप को देखके ना वैसे मैं आपको याद करने के लिए बता रहा हूं लेकिन यह जैसा आप देख रहे हैं यह जादू दोने के लिए तांत्रिक बुद्धिजम के लिए फेमस थी तांत्रिक बुद्धिजम के लिए फेमस थी तहां पर इस्तित है गंगा नदी के टटपर इस इसको आपको याद रखना है यहां भी जिस तरह से हम बात करते हैं कि बहुत सारे स्ट्रेट से बहुत सारे देशों से लोग यहां पर पढ़ने के लिए आते थे तो यह भी काफी फेमस यूर्शिटी रहा है आपका और इसका एक सेंट्रल बिंडिंग है विज्ञान भावन की ताफी फेमस है विक्रम सिलाई उनिवर्शिटी की इसको भी आपको याद रखना है और यहां पर द्वार पंडित में गेट में खड़े होते थे जैसे चोकेदार आज खड़े होता है और इसकी जो हाइस अथ्यू थैजंपति होता था चांसलर जो होता था यहां पर व्याकरन लोजिक एस्ट्रोणॉमिक तंट्रसास्त्र, करमकांडáveis नहीं powiedzieć लेकिन सबसे जादा जो फेबस है आंका वो है आपका तंत्र सास्त्र के लिए ये युनिवर्सिटी है वह बहुत जादा फेमास है यह चीज आपको याद रख लेनी है सब कि यहां पर जो डिगरी है वो ग्रेजवेट्स एंड पोस्ट रेजवेट्स को डिगरी भी जी जाती थी जिसको हम समवर्थ ना सेर्मनी बोलते हैं यह जिसको हम बोल सकते हैं कोन्वोकेशन सेर्मनी के दुबर टाइम पर हम पर डिगरी भी दी जाती थी यह भी आपको बता होना चाहिए दूसरी चीज इस युनिवर्सिटी को भी उसी दूस्ट प्राणी ने डिस्ट्रोई किया जिसका न इसको याद रखे और महा स्तावीर हैं वह यहां के चांसलर के रूप में फेमस हैं दूसरी चीज गंगा नदी की टट्पे हैं बिहार में वस्तित धरमपाल है सासक जिन के द्वारा इसका फॉंडीशन हुआ है यह कुछ important question है जो लड़े आपके बीवाई की में पूछे गए हैं जिनको आपको भूत अच्छे से याद रखना है रिमेंबर कर लाएंगे, चलो कुछ questions ही कर लेते हैं, ना, ठीक है, कुछ practice questions है, जिनको कर लिया जाएं, पहला question आपके सामने, अंसर बता, विच अप्छ फोल्विग मोज ओष अद्मिशन वस प्रेमलेंट इनलंदा यूझरी इन एंसे टैंटेंड्रेंस एंट्मिनेशन, इंटेव्यू, गूट अगेमिक रिदिंशल्चेल्स, या पेर दिसकॉशन, नालंदा यूझरी में अदमिशन के लिए क्या करना पता है, वस प्रेबलेंट इन नालंदा उनलविश्टी और एंसेंट एंडिया में 3 कि एड्य आपको अणक्ड का जो एजूकर क्मुनिटी है वहांפे आपको मिल जाए दो एजुकूर क्मुनिटी एदbourशागा चलिए, तो क्या होता था? फ़भिश परिक्षन Entrance Examination होता था जिसमें सिर्फ 20% Educate Student का ही admission होता था 20% ही admission होता था पहले चीज़ तो यह होगा अब ये बात हमें बताई किसने ये बात किसने बताई खी इन्सांग दे जो कि चाइना से भारत में आया तो उसमें हमें बताया कि जो यह उनिवर्सिटी है यहां पर एडमिशन के लिए आपको परविश परिच्छा देनी पड़ेगी और सिरफ 20% इस्टूडेंट है जिनका एडमिशन इस उनिवर्सिटी में होगा तो इसको जरूर यहां दखिए ठीक है नेक्स्ट यह लाइब्रेरी है चूकि नालंदा उनिवर्सिटी के है इसको जरूर यहां दखिए नेक्स्ट विच फॉलोइंग चाइनीज ट्रेबलर फांड अफ्लरेशिंग नालंदा उनिवर्सिटी एज बुद्धि सेंटर उफ लर्निंग वाइविच देन हैड अफ वर्डवाइड रेपूटिशन हेड़ा एंटरें सस्ट्रम ऑफ टेटिंग एक्सम वो सबको पता है किस्ट इत्रम मैंने अभी आपको करवाया है वह असर क्या होगा हैのは इंसाозм कि है autres स्कोल कि टेस्क में कैसे एंडूल करणा गीता इसका लिंक आपको दिया होगा नीचे वीडियो के अदेस्क्रिप्शन में जाओगे वहां आपको इसके लिंक मिल जाएंगे वहां से लिंक स सिंग ये तीनों के तिनों चैनिज्ञ प्रेवला किंहें सानलीड इसे सिंग पहीं इसथी थे एक कि तीनों के तीनों चीनी यात रीजिती भरत में इसनावर्णि नालंदा के बारे में वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब बताया है कि तक्सिला युनिवर्सिटी के बारे में आपको श्यार स्टेटमेंट दिए कि आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है इस करेक्ट कौन साथ ऐसे विचोंग था। पोलिग स्टेटमेंट थू अथल अथु अथुआ अधर कौन सब्सक्राइब तक्सिला इन्वर्सिटी उनिवर्सिट्ट है वन् टू कि एंट टू त्री औंध पौरों यू यॉ लिधर क्रेक्ट आंसर क्या है आपका, which of the following statement are true about the तक्सिलाइब में सब्सक्राइब तू, most of the people D answer कर रहे, let's see correct answer क्या होंगा, तो, correct answer क्या है आपका D, सारे के सारे statement बिल्कुल correct, यह university है, यह हमने बात की थी कि बुद्धिजम के लिए भी काफी famous है और वैदिक के लिए भी काफी famous है, तो, बुद्धिजम एन ब्रहामनिकल इंटलेक्ट्वल सेंटर रहा है, बुद्धिजम का भी रहा है, ब्रहामनिकल का भी रहा है, तो, सबसे पहले तो, यह दोनों चीज़ें आपको या दो, पाकिस्तान में, बिल्कुल सही बात है, पाकिस्तान के रावलपंडी वाले एरिया में लोकेटेट है, पाने चीज़ नहीं है, जो हमारे ग्रामेरियन हुए है, जिन्होंने आस्टधाई की रचना की है, जो की ग्रामर की एक बुक है, वो यहीं से बिलोंग करते थे, तक्सिला से ही थे, उनके गाउं में ही थी इनुर्सिटी, ना, तो ये भी बोलते होंगे कि तक्सिला तो हमारे गाउं में ही है, जैसे आप सब लोग बोलते होंगे कि नालंदा तो भीहार में है, हमारे भीहार में है, विक्रब सिला तो हमारे भीहार में है, इसी तरह से पाने ने भी बोलते थे, तक्सिला तो मेरे गाउं में है, इन नालंदा यूनिवर्सिटी वास तूदा इस्ट इंडिया विचुप द फॉलोंग उनिवर्सिटी वास इन्वेस्ट इंडिया जिस तरह से नालंदा यूनिवर्सिटी है वो आपका इस्ट इंडिया में भिहार में उसी तरह से पश्चिम भारत में कौन सा इन्वर्सिटी था तक्सिला, वल्लवी, उधंतपूरी या मैथली बताओ, आंसर क्या होगा इसका जैस देखी हमने बात की कि भाई, बिहार वाली एरिया में आपका नलंदा है जो कि इस्ट इंडिया में है ठीक इसी तरह से वेस्ट इंडिया में कौन सी उन्वरसेटी है वेस्ट इंडिया की जब हम बात करते हैं तो वेस्ट इंडिया में जो उन्वरसेटी है वह आपका है वल्लवी यह है वल्लवी ठीक है यह आपका वल्लवी है यहाँ पे और यहाँ पे आपका नलंदा ठीक है यह क्या है वल्लवी है और यहाँ पे है बिहार में नलंदा ठीक है तो यह इस्ट में हो गया आपका और यह आपका वेस्ट में हो पूरव और पश्यम, पूरव में नालंदा, पश्यम में आपका है, वल लबी, तो इसको जरूर याँ रखने, एर अब्रीबन, पूरव अपक याट पूरव और सॉर्ण पूरव अर। इस सब्सक्राइब प्र शवर इस्पिलाइ सब्चेत अंड्रिक बॉत बुढ़िश्णा, आलंदा अविश्टी नालंदा नुवरुटी तकसिला अविश्टी याओ धृ। अधंतपुरी ईंवर्सिटी, बताई यहां सब्सक्राइब इस फूलोग युनिवर्सटीज वाज पीमस पूर इस स्पेसिलाइस ट्रेनिंग उन्द सब्जेक्ट ऑफ तांतरिक पुर्दिश्ट विक्रम्सिला है नालंदा है तक्सिला है या उधन्तपुरी इसका तांतर कीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा सब लोग हो इसका जो सही आंसर है है वो है आपका वित्रबभस इसीलिए इसलिए मैंने आपको पहले थिउरी पड़ाए था यही मेंन टीजन था शाधं के इतना आपके साथ में थिउरी को discuss करना क्योंकि जब theory पहले discuss करते हैं फिर आपका MCQ discuss करते हैं तो वो जो अपनी पढ़ाई है वो पर्मानिक पढ़ाई है मतलब कि हमें आता है अगर आप questions कर पार है तो हवा में नहीं किया अपने question पढ़के किया है तो ऐसे आप तयार करो पहले theory पढ़ो फिर MCQ करो now next अब ये जो है इसको हम कल करेंगे क्योंकि ये वाला topic मैंने आपको करवाए नहीं अभी ये university वाली काफी बच गहीं है तो बाकी हम कल करते हैं क्योंकि आज अपनी class का भी time हो गया है तो आज हम इतना ही करेंगे ओके और भी बाकी काफी universities हैं जिनको हम discuss करेंगे बाकी university हैं वो कल discuss करेंगे आज के लिए पना ही करते हैं अगर session पसंद आया तो एक बार like कीजिए आप सब लोग और share भी किएजिए अब सभी लोग एक बार like कोर्स एक कर दीजिए इससे बाकी स्टूडेंट भी हमसे जुड़ पाई इसके लावा अगर पीपर वन आप प्लस पर पढ़ना चाहते हैं complete पीपर वन तो अभी आपका complete batch course चल रहा है जिसको आप जोईन कर सकते हैं जिसमें मैं आपको बढ़ा र प्लस जो भी आप लेना चाहिए उसको ले लीजिए या आपके प्लस के प्लस के रफर कोट शीटर लगाना है जैसे लगाएंगे तो डिसकॉंट आपको मिल जाएगा इसके अलावा यह benefits हैं जो आपको प्लस एन आइकोनिक में मिलते हैं ज्यादा फाइदा आइकोनिक में ह सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके अलावा यह प्रोफाइल है मेरा अगर आपने फूलो नहीं किया तो यहां से आप मुझे फूलो कर सकते हैं यह से इसके अपूलिंग कर सकते हैं इसके अपूलिंग आपकी सारी चलते हैं उसके अलावा कल आपका स्कोलर्स प्रेस्ट होने वाला है आप काफी लोग बोलें कि सर अनरूल कैसे करें तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाओगे वहां पर आपको सारी चीज बताई गई है कि अनरूल कैसे करना हैं च्यार वज़े से आपका टेस्ट होगा, कल होने वाला है, तो जो भी स्टूडेंट जेना चाहते हैं, वो एन्रोल कीजिए, जहाँ पर आपको प्राइसेज और इसकोटर से जितनी को मिल जाएंगे, अनेकेडमी स्टोर है, वो आपके खुल चुके है, डैली में, तो जो भी स पैचेज आपके चल चुके हैं, इनको आप जोइन कर सकते हैं, अच्छा, फिर भी नहीं हुआ, तो प्लीज एक बार जो भी स्टूडेंट ओलड़े अन्रोल कर चुके हैं, वो एक बार गीता आपको बता दीजिए कि किस तरह से अन्रोल करना है, क्योंकि इनको प्रोब्लम प्लीज इनकी हेलप की जिता की, जिस प्रोडेंट का हो चुका है, हुआ, ठीक है, चलिए, तो फिर मिलेंगे नेक्श एशन में, आज के लिए इता ही है, एन्ट की